ताऊ राम राम।
राम राम। बगीचा बिल्कुल सूखा पड़ा। फूल आ गया वो सूख गया।
अरे ए, ए,
अमरूद लीची नींबू नहर भी ख़त्म चल रही है।
अच्छा।
बारिश नहीं हो रही है सब वैसी सूखी पड़ी है।
एक पेड़ काटें तो दस पेड़ लगाएँ दोस्तों, और जब भी हमारी ये धरती बच पाएगी, नहीं तो एक दिन ये पूरा पूरी धरती आग का गोला बन जाएगी। और आप जय श्री राम, भारत माता की जय जय देवभूमि, जय उत्तराखंड। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं रमेश। दोस्तों मैं अभी अपने इधर नियरेस्ट जंगल की ओर जा रहा था, तो दोस्तों यहाँ पर एक ताऊ घूम रहे हैं और ताऊ काफ़ी परेशान है दोस्तों, और क्योंकि ताऊ ने यहाँ पर लीची आम का बगीचा ठेके में लिया है और जो अभी छोटे छोटे पेड़ हैं दोस्तों, और barsaat हो नहीं पा रही है जिसके कारण वो सूख रहे हैं। और ताऊ से थोड़ा ताऊ से जानकारी ले लेते हैं क्या है, क्या परेशानी है उनको, और काफ़ी परेशान लग रहे हैं ताऊ से। अभी चलते हैं आगे और ताऊ से पूछते हैं कि क्या हो रहा क्या हो रहा है। बगीचा पूरा इनका सूख गया है। ये देखिए दोस्तों, ये पेड़ ये देखिए लीची का, और काफ़ी पेड़ भी इनके सूख चुके हैं, काफ़ी परेशान हैं। तो चलते हैं उनसे ज़रा पूछते हैं आगे। ताऊ राम राम।
राम राम।
तो ताऊ तुम ये डंडा लेके कहाँ घूम रहे हो अभी? कैसा हो रहा है बगीचा तुम्हारा?
बगीचा बिल्कुल सूखा पड़ा।
अच्छा, क्यों पानी ट्यूबवेल व्यूबवेल नहीं है यहाँ?
हाँ। ट्यूबवेल ख़त्म हो गई वो हो गया ख़राब।
अच्छा, और तो तुमने इसमें फूल वूल मतलब फूल आ रहा है इसमें, अमरूद में नहीं आ रहा है अभी?
हाँ। अमरूद में फूल आ गया वो सूख गया।
अरे तो तुम्हें कितना टाइम हो गया इस बगीचे को लिए हुए?
हाँ। बगीचे तो हो गए कम से कम दो तीन साल हो गए। अब दो तीन साल में कोई कोई सूख गया है कोई मर वो हो गया है।
ए, ए, तो इसमें काय काय के पेड़ हैं तुम्हारे?
हाँ। अमरूद लीची नींबू।
ए, अमरूद के बगीचे या लीची के बगीचे, आम के बीज लगी बगीचे लगाएं तो ज़रूर नीम का भी पेड़ एक दो चार ज़रूर लगाएं, जिससे कि देखिए आपकी बगीचे में दवा कीड़ा नहीं लगेगा और अच्छी और धरती का जो तापमान है वो भी कम होगा।
कीड़ा लगेगा।
तो ताऊ अब अब क्या होगा फिर, क्या सोच रखी है तुमने यहाँ?
हाँ सोच कर ये सब्ज़ी वो सब्ज़ी का उसका काम कर रहे।
हैं
अब पानी आ जावे तो उसका सब्ज़ी उब्जी का वो कर लें।
हैं अच्छा, क्या तुम क्या हैं हैं
फुलवाड़ी चलें फुलवाड़ी आएगी। फुलवाड़ी तुम्हारी जैसे सब्ज़ी उब्जी का वो है।
सब्जी भी ल, लगाते हो तुम?
सब्ज़ी सब्ज़ी भी लगाते हैं।
क्या क्या जै, जैसे?
जैसे गोभी है बैंगन है बैंगन है गोभी है
हैं हैं
और आलू उलू का काम भी करते रहे हाँ हाँ।
अच्छा, अरे तो अभी तुमने कुछ लगाया नहीं अभी अब तक?
लगा दे बारिश की वजह से नहीं हो रहा।
अब तो अच्छा
बारिश नहीं हो रही है सब वैसी सूखी पड़ी है।
अच्छा
वो नहीं ज़मीन नहीं जुतेगी।
हाँ।
हाँ सूखे में।
तो पानी तो यार बिल्कुल ही सूख चुका है क्या पानी?
बिल्कुल सूख चुका सूखे पड़े हैं सब।
अच्छा अच्छा।
सब पेड़ सूख रहे हैं।
और दोस्तों देखिए ये बिल्कुल ये अमरूद का पेड़ आप देख रहे हैं, बिल्कुल सूखा हुआ ये पेड़ और पूरा ये ट्यूबवेल व्यूबवेल का भी पानी इनने किया, लेकिन कह रहे ट्यूबवेल पूरा सूख चुका है और काफ़ी ये देखिए पूरा इनका ये पूरा बगीचा यहाँ पर, ये देखिए ये पीछे पूरा बगीचा है, इसमें लीची पूरे कुछ काय बहुत से पेड़ इसमें सूख भी गए हैं, ये देखिए।
हम्म। सब सूख गए हैं।
और चलो तुम्हारा बगीचा घूमते ताऊ थोड़ा सा दिखाओ तो।
हाँ।
ये ये देखो ये भी सूख रहा है, ये देखिए, ये भी बिल्कुल एकदम इसमें पत, ये देखिए।
सब सूखा पड़ा आज। हम्म। वो भी चल रहे हैं नींबू भी हैं न वो है न, वो क्या करना छोटे छोटे दाने आ रहे हैं उसमें।
हैं। अच्छा ओ करो करौदा।
अचार अचार जो बनता काकरोजा हाँ।
अच्छा वो भी नहीं हो पा रहा है?
वो भी ख़राब हो गया।
अरे
हाँ नींबू ख़राब हो गया।
अच्छा।
हाँ।
और देखिए दोस्तों ये ताऊ का लीची का पेड़ देखिए ये सूख गया है बिल्कुल। और ये ये देखिए ताऊ, ये पेड़ तो सूख चुका तुम्हारा फिर।
सूख चुका जी।
हाँ और ये देखिए ये बिल्कुल ख़त्म है ये पेड़, अब तो इसमें पानी लगने के बाद भी नहीं होगा दोस्तों देखिए।
हाँ।
और एक पेड़ ये सूख चुका है देखिए ताऊ का, ये लीची का ही पेड़ है ये ताऊ, ये देखो ये ताऊ का पूरा बगीचा सूख रहा है दोस्तों देखिए ये ये देखिए। और इधर भी देखिए पूरा ख़त्म हो रहा है बगीचा धीरे धीरे देखिए।
सब खत्म हो गए।
और दोस्तों देखिए गर्मी का ये आलम है, सुबह का आठ बजा है दोस्तों अभी और काफ़ी तपिश हो रही है। और मैं अभी देखिए बिल्कुल खेत में बैठा हूँ, ये गेहूं का एक खेत है और ताऊ इतने परेशान है दोस्तों, मैंने इनको देख लिया वहाँ से तो ये अपने बगीचे में घूम रहे थे यहाँ पर। और ये इनका कहना ये है कि अगर barsaat हो जाती तो मैं मेरा थोड़ा ये बगीचा और जाए वो होता, क्योंकि कह रहे कि सारी जमा पूंजी मैंने इसमें लगा दी है दोस्तों। और हाथ हो जाती तो दोस्तों पशु पक्षी सारे जंगली जानवर भटक रहे हैं जंगलों में भी काफ़ी मैं देख रहा हूँ। और पानी के बगैर हाहाकार मची है दोस्तों। और ये हाहाकार तभी बंद होगी जब हमारे ये घने जंगल होंगे और हम सब लोगों को जागरूक होना पड़ेगा। और घरों में भी दोस्तों कभी आप कभी कोई बगीचा लगाएं तो नीम का पेड़ ज़रूर लगाएं दोस्तों। नीम काफ़ी गुणकारी होता है और नीम से हमें बहुत कुछ फ़ायदे भी हैं, क्योंकि नीम का जो ऑक्सीजन लेवल वो काफ़ी है और रात के समय वो सब पेड़ को कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं दोस्तों, लेकिन नीम एक ऐसा पौधा है जो कि ऑक्सीजन छोड़ता है। और लीची आम के बगीचों के साथ में ज़रूर एक नीम का एक दो पेड़ नीम के भी ज़रूर लगाएं और उसकी भी देखभाल करें, और जिससे कि ये जो धरती का हमारा संतुलन पूरा बिगड़ चुका है और पूरी धरती तप रही है और धरती तप रही है तो पूरी दुनिया में हाहाकार मचा है, छोटे कीड़े मकोड़े सारे परेशान हैं दोस्तों। और हमें ये संकल्प लेना है कि हमें हर साल अभी आगे रैनी सीजन आ रहा है barsaat का, तो हर आदमी बगीचा लगाता है, बगीचे में दो चार पेड़ पांच पेड़ ज़रूर आप नीम के लगाएँ और अपने नियरेस्ट जंगलों को भी घना करें, वहाँ भी पेड़ लगाएँ दोस्तों, और जिससे कि हमारे ये सब जंगल देखिए, ये जंगल हमारे सारे हरे भरे होंगे तो हमारा, हमारी धरती हरी भरी होगी और हमें जो ये समय से हम जूझ रहे हैं, ये नहीं जूझ आगे नहीं होगा। और हम ये जो global warming से भी हम परेशान हैं, सारे लोग इतनी गर्मी हो रही है दोस्तों। हम तो बोल रहे हैं, हम एसी की हवा ले रहे हैं, पंखे की हवा, कूलर की ले रहे हैं, लेकिन वो बेजुबान पक्षी, वो पशुओं का क्या हाल है जो जंगलों में भटक रहे हैं कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना है और जिससे ये जो global warming है और कम होगी दोस्तों। देखिए यहीं पर ताऊ हमारे इतने परेशान हैं, ताऊ डंडा लेके यहाँ घूम रहे थे दोस्तों। मैं उधर अपने जंगल की ओर जा रहा था तो मैंने इनको देखा यहाँ पर और तो इनसे यहाँ पर देखा कि इनका वास्तव में पूरा बगीचा दोस्तों पूरा सूख चुका है, धीरे धीरे सूख रहा है, कह रहे पानी मिल नहीं रहा है बिल्कुल। और रात भर में जागा हूँ, कह रहे हैं कि रात भर पानी के उसमें, लेकिन पानी फिर भी नहीं आया और ट्यूबवेल भी सही नहीं हो रहे हैं। और दोस्तों ट्यूबवेल में भी कम पानी आ रहा है क्योंकि ज़मीन के नीचे भी पानी का लेवल कम हो चुका है दोस्तों, क्योंकि पानी धरती पूरी सूख चुकी है।
पानी आया।
और एक पेड़ काटें तो दस पेड़ लगाएँ दोस्तों, और जब भी हमारी ये धरती बच पाएगी, नहीं तो एक दिन ये पूरा पूरी धरती आग का गोला बन जाएगी। और आग का गोला बनने से पहले पहले हमें इस धरती को हरा भरा बनाना है दोस्तों। और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक करना है कि पेड़ लगाएं। इसी बगीचे का आप देखिए, ये पेड़ तीन दो साल ढाई तीन साल का पेड़ है दोस्तों, ये सूख चुका है देखिए। और ऐसे ही यहाँ पर तो हम देख रहे हैं, लेकिन आप जंगलों में अंदर जा, जाइए, अं, अंदर भी काफ़ी जंगलों में पेड़ पौधे पूरे सूख रहे हैं, छोटी छोटी वनस्पतियाँ सूख रही हैं। और दोस्तों इसको कम करने के लिए हमें पेड़ लगाने हैं और पेड़ लगेंगे तो barsaat होगी, और barsaat होगी तो दोस्तों ये नौबत नहीं आएगी जैसे कि अभी हाहाकार मची है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों ये टीटरी काफ़ी बोल रही है, पता नहीं क्यों बोल रही है देखिए। और यहाँ पर ये सात भाई देखिए लड़ रहे हैं, ये देखिए सात भाई दोस्तों, ये सात भाई साथ में रहते हैं हमेशा। देखिए सात भाई का जोड़ा चिड़ियाओं का, ये सात भाई का जोड़ा एक साथ में रहता है दोस्तों। देखिए चिड़ियाओं का जंगल में।
और दोस्तों इसी के साथ में ये वीडियो समाप्त करता हूँ। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और दोस्तों के बीच में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।